स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में कक्षा 10 के रसायन विज्ञान के पूरी किताब का महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो आप सभी विद्यार्थी एक एक प्रश्न को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। तो यहाँ पहला जो क्वेश्चन है, बेकिंग पाउडर को गर्म करने पर कौन सी गैस निकलती है? और ये बोर्ड में पूछा गया 2019 के बोर्ड की परीक्षा में पूछा जा चुका है कि बेकिंग पाउडर को गर्म करने में कौन सी गैस निकलती है। और यहाँ चार ऑप्शन दिया गया है, कार्बन मोनोऑक्साइड दिया गया है, सोडियम कार्बोनेट दिया गया है, कार्बन डाइऑक्साइड दिया गया है और ऑक्सीजन गैस दिया गया है। इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है निकलती है, इसमें सी वाला ऑप्शन जो है सही है। अगला प्रश्न दिया गया है, नियान है। अब नियान क्या है? क्षार धातु है, अक्रिय गैस है, उपधातु है, संक्रमण तत्व है। तो नियान जो है अक्रिय गैस है, इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। बहते हुए रक्त को रोकने में उपयोगी यौगिक है। अब यहाँ बहते हुए रक्त को रोकने में उपयोगी कौन है? खाने का सोडा है, नौसादर है, धामन सोडा है, फिटकरी है। तो याद रखेंगे इसमें फिटकरी हो जाएगा, इसमें डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड गैस अधिकता प्रवाहित करने पर प्राप्त होने वाला पदार्थ है। यहाँ पर क्या है? एन ए ओ एच है, N A two C O three into दस एच टू ओ है, N A H C O three है, N A two C O three into H two O है। तो याद रखेंगे इसमें कौन है? N A H C O three है। इसको क्या कहते हैं? खाने का सोडा कहा जाता है, N A H C O three. अगला क्वेश्चन दिया गया, नौसादर का रासायनिक सूत्र। नौसादर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? N H four C L होता है। अमोनियम क्लोराइड भी इसी को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, विरंजक चूर्ण पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के अभिक्रिया से गैस निकलती हैं। मतलब विरंजक चूर्ण पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल को डाल देते हैं तो उसमें से कौन सा गैस निकलती है? तो इसमें चार ऑप्शन दिया गया है, H two O two, C L two O C O two. इसमें कहा जाएगा सी एल टू हो जाएगा, माने क्लोरीन गैस इसको कहा जाता है। खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र है। खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? अभी ऊपर ही बताया गया खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है, N A H C O three. यह किसका सूत्र है? खाने का सोडा का यह सूत्र है। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सोडियम कार्बोनेट का जलीय विलयन होता है। सोडियम कार्बोनेट का जलीय विलयन कैसा होता है? दुर्बल अम्लीय, प्रबल अम, अम्लीय और यहाँ पे क्षारी उदासीन। तो यहाँ पर ऑप्शन जो हो जाएगा इसमें क्षारी हो जाएगा। सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। धामन सोडा का रासायनिक सूत्र है। अब यहाँ धामन सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? धामन सोडा रासायनिक सूत्र याद रखिएगा, N A two C O three into दस एच टू ओ। ये किसका सूत्र होता है? धामन सोडा का सूत्र होता है। इसमें ए वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और ये बोर्ड परीक्षा में देख सकते हैं कौन साल पूछा गया।
पंद्रह में, सोलह में, बीस में, बाईस की परीक्षा में भी पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है माइक्रोकास्मिक लवण का सूत्र है। ये भी प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो माइक्रोकास्मिक लवण का सूत्र कौन है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? एन ए कोष्टक में N H four H P O four into four H two O, ये किसका सूत्र होता है? माइक्रोकास्मिक लवण का सूत्र होता है। अगला प्रश्न दिया गया है कि एसिटिक अम्ल एक दुर्बल अम्ल है क्योंकि इसमें पानी की मात्रा अधिक होती है, इसमें आयनन की मात्रा कम होती है, ये कार्बनिक अम्ल है, यह एक अकार्बनिक अम्ल है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा यह आयन की मात्रा इसमें क्या होती है? कम होती है, इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, अगला प्रश्न, एक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की शक्ति 10 के पावर माइनस दो न्यूटन है, इसका पीएच मान है। अब यहाँ पर इसका पीएच मान क्या होगा? एक होगा, दो होगा, तीन होगा, यहाँ पर दस है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, तो जितना ये पावर रहेगा वही उसका मान हो जाएगा। इसमें माइनस दो है तो इसमें यह दो हो जाएगा, याद रखेंगे। बी का मान क्या हो जाएगा? इसमें दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता दस के पावर माइनस सात मोल प्रति लीटर है, इसका पीएच मान होगा। अब यहाँ पर जितना हाइड्रोजन आयन की सांद्रता देता है, जितना पावर, याद रखिए पावर दस के पावर माइनस सात है, उसमें से किसको घटा देते हैं? तो याद रखिएगा इसमें से जो है चौदह में से चौदह में जितना पावर रहेगा घट जाएगा, चौदह में से सात घट जाएगा, कितना आएगा? सात, यह सात हो जाएगा। बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। जितना हाइड्रोजन आयन की सांद्रता पे जितना आयन दिया रहेगा, धन आयन इसके ऊपर जितना पावर दिया रहेगा, वह पावर को जो है चौदह में से क्या करेंगे? घटा देंगे, चौदह माइनस सात कितना आएगा? सात आ जाएगा। बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या है, तो इसमें जो है कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? दो एक तीन शून्य। यहाँ पर सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र क्या होता है? H two S O four होता है। इसमें हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या पूछा जा रहा है, तो हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या इसमें देख सकते हैं कितना होता है, तो H two S O four में दो होता है। इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो अब यहाँ पर पंद्रहवां प्रश्न के बारे में समझेंगे। तो यहाँ पंद्रहवां क्वेश्चन है, अम्लीय विलयन का पीएच मान है सात, सात से कम, सात से अधिक शून्य। तो अम्लीय विलयन का मान जो होता है, पीएच का मान जो होता है सात से कम अगर रहता है तो अम्लीय होता है, सात रहेगा तो उदासीन होता है, और सात से अधिक होता है तो क्षारीय होता है। तो यहाँ पर जो है अम्लीय का बात कहा गया तो सात से कम हो जाएगा। संकर लवण है, तो संकर लवण कौन होते हैं? तो याद रखेंगे इसमें कौन होते हैं, N A three F I C N six होता है, यह संकर लवण होते हैं। अगला करा पोटास एलम का रासायनिक सूत्र है। पोटास एलम किसका जो रासायनिक नाम होता है तो फिटकरी का होता है, और फिटकरी का सूत्र क्या होता है? K two S O four A L two कोष्टक में एस ओ फोर का whole three into twenty four H two O. इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ये फिटकरी का यह क्या है? सूत्र है। फिटकरी का सूत्र आपसे विद्यार्थी याद भी रखिएगा क्योंकि महत्वपूर्ण प्रश्न है। और यह प्रश्न को देख लीजिए कितने साल पूछा गया, दो हज़ार ग्यारह में, चौदह में, सत्रह में, दो हज़ार बीस में।
जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयोगी पदार्थ है। तो जल को जो है जीवाणु रहित बनाने के लिए इसमें उपयोगी पदार्थ कौन है? धावन सोडा है, बेकिंग पाउडर है, फिटकरी है, विरंजक चूर्ण है। तो याद रखेंगे विरंजक चूर्ण होते हैं जो जल के जीवाणु रहित बनाने में उपयोगी पदार्थ है। कौन ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा? तो इसमें हो जाएगा विरंजक चूर्ण हो जाएगा। आग बुझाने वाले यंत्र में प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है। अब आग बुझाने वाले यंत्र में किसका प्रयोग करते हैं? N A N A two C O three, S C L, N A C L, C A C L two. इसमें कौन सा ऑप्शन जो है सही हो जाएगा? N A two C O three sodium carbonate इसको कहा जाता है, या आग बुझाने वाले यंत्र में प्रयोग किया जाता है। एक विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन का सांद्रता एक गुणे दस के पावर माइनस बारह है। देखिए यहाँ पे एक प्रश्न और बताया गया था, इसके पहले हाइड्रोजन आयन सांद्रता जितना ये पावर दिया रहेगा वो चौदह में से घटा दिया जाता है। तो बारह है तो दस में से बारह जाएगा, कितना आएगा यहाँ पर दो हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें? ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से कौन से पदार्थ ऊर्ध्वपातन का गुण प्रदर्शित करते हैं? अब ऊर्ध्वपातन क्या होते हैं? ठोस अवस्था से सीधे वाष्प अवस्था में बदलता है, वह कौन सा पदार्थ है? तो नौसादर होता है, ठोस से सीधे गैस अवस्था में बदल जाता है। H two S O four के जलीय विलयन का पीएच मान होगा, तो यहाँ पर जलीय विलयन का पीएच मान होगा तो यह सल्फ्यूरिक अम्ल है। तो जब सल्फ्यूरिक अम्ल है तो अम्ल का पीएच मान कितना होता है? तो सात से कम होता है। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कैल्शियम फास्फेट का सूत्र है। अब यहाँ पर कैल्शियम फास्फेट का सूत्र दिया पूछा गया है, और इसमें तीन ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसमें सूत्र हो जाएगा C A three P O four का ट्वाइज हो जाएगा। यह जो है कैल्शियम फास्फेट का सूत्र है, इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। क्षारीय विलयन का पीएच मान, अभी क्षारीय विलयन का पीएच मान बताया गया है, क्या बताया गया? सात से अधिक होता है। क्षारीय जब रहेगा तो सात से अधिक, अम्लीय रहेगा सात से कम, और उदासीन रहता है तो सात होता है। अगला क्वेश्चन है विरंजक चूर्ण का सूत्र है। विरंजक चूर्ण का इसमें सूत्र कौन हो जाएगा? तो विरंजक सूत्र का विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या होगा? तो C A C A O C L two, ये किसका सूत्र है? विरंजक चूर्ण का सूत्र है। तो उम्मीद करते हैं प्रश्न आप लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगला प्रश्न है कॉपर पायराइट को वायु में गर्म करके सल्फर को दूर करने की क्रिया को कहते हैं। तो कॉपर पायराइट को वायु में गर्म करने को करके सल्फर से दूर करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? भर्जन कहलाती हैं। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। मुद्रा धातु है, मुद्रा धातु कौन है? जिंक है, सिल्वर है, मैग्नीशियम है, सोडियम है। तो याद रखिए सिल्वर होता है। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। एंटीमनी है, एंटीमनी क्या है? धातु है, अधातु है, उपधातु है, अक्रिय गैस है। तो याद रखिए एंटीमनी है, उपधातु होते हैं। तो समझ में आ रहा होगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बताया जा रहा है।
तो अगला प्रश्न है, अमलगम होते हैं, क्या होते हैं? उपधातु, मिश्र धातु, यौगिक, विषमांगी मिश्रण। तो याद रखिए अमलगम जो होते हैं यह यौगिक होते हैं। इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सी धातु ठंडे जल से हाइड्रोजन गैस निकालती हैं? और देख सकते हैं 2022 की परीक्षा में पूछा गया है। इसमें कौन है? लोहा है, कॉपर है, सोडियम है, कार्बन है। तो इसमें कौन ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसमें जो है सोडियम, इसमें क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। इसमें सी वाला ऑप्शन जो है सही है। अगला प्रश्न है, फुफेलेदार तांबे में कॉपर का प्रतिशत मात्रा है। ये भी प्रश्न महत्वपूर्ण प्रश्न है। अंठानवे परसेंट, दो परसेंट, सत्तर परसेंट, तीस परसेंट। याद रखिए फुफेलेदार कॉपर में कॉपर की परसेंट जो होता है अंठानवे परसेंट होता है। इसमें ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, ताम्र ग्लास का रासायनिक सूत्र है। ताम्र मतलब तांबे का जो है ग्लास का रासायनिक सूत्र कौन है? तो सी you to S होता है। क्या होता है? सी you to S. इसमें ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एल्युमिनियम कार्बाइड पर जल की क्रिया द्वारा इनमें से कौन सा हाइड्रोकार्बन उत्पन्न होता है? एथेन, मीथेन, एसेटिलीन। याद रखेंगे इसमें कौन होगा? इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, एसेटिलीन है। निम्न में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित करती हैं? मैग्नीशियम, कॉपर, प्लेटिनम, मरकरी। इसमें बताना निम्न में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन गैस जो है विस्थापित करती हैं? तो इसमें जो हो जाएगा ऑप्शन मैग्नीशियम हो जाएगा। इसमें ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु जल के साथ समान ताप पर क्रिया करती हैं? अब यहाँ पर कॉपर है, सोडियम है, एल्युमिनियम है, मैग्नीशियम है और बोर्ड में पूछा भी गया है 2018-2022 में। तो याद रखिए सोडियम हो जाएगा, इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जस्ता धातु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से क्रिया करके कौन सी गैस निष्कासित करती हैं? पहला ओजोन है, ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है। तो यहाँ पर हो जाएगा हाइड्रोजन, सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, आघात वर्धनीयता प्रदर्शित करते हैं। तो आघात वर्धनीयता का अर्थ क्या है? जब किसी धातु को हथौड़ा से पीटने पर वह चादर की नुमा बन जाए, उस गुण को क्या कहा जाता है? आघात वर्धनीयता कहते हैं। तो आघात वर्धनीयता किसमें होता है? सल्फर में, आयोडीन में, फास्फोरस में, तांबा में। तो याद रखेंगे तांबा में जो है आघात वर्धनीयता का गुण पाया जाता है। अगला है परावर्तनी भट्टी का उपयोग होता है। तो परावर्तनी भट्टी का उपयोग होता है किसमें? प्रगलन में, निस्तापन में, बेसमेरीकरण में, अतिशीलता अतिशीतलन में। तो किसमें इसका प्रयोग किया जाता है? तो याद रखेंगे इसमें जो है निस्तापन में प्रयोग किया जाता है। परावर्तनी भट्टी का उपयोग किसमें किया जाता है? तो निस्तापन में प्रयोग किया जाता है। अब अगला प्रश्न है, मुद्रा मिश्र धातु है। मुद्रा मिश्र धातु ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो मुद्रा में कौन कौन से धातु को डाल करके बनाया जाता है? यहाँ पे कॉपर का रहा पंचानवे परसेंट, सिल्वर जो है चार परसेंट, फास्फोरस एक परसेंट, कॉपर है अस्सी, जिंक जो है बीस परसेंट है और कॉपर अट्ठासी जो है टीन जो है बारह परसेंट है, कॉपर नब्बे है, जिंक जो है दो परसेंट है और टीन जो है आठ परसेंट है। तो इसमें बताना है कि कौन सा मुद्रा धातु होगा। तो इसमें पहला वाला ऑप्शन जो हो जाएगा कॉपर पंचानवे परसेंट, सल्फर जो है टीन जो है चार परसेंट, फास्फोरस एक परसेंट मिला करके जो है मिश्र मिश्र मुद्रा मिश्र धातु बनाया जाता है। अगला प्रश्न है, अमोनिया गैस को शुष्क करने के लिए प्रयुक्त पदार्थ है। अमोनिया गैस को शुष्क करने के लिए कौन सा पदार्थ है? इसमें दिया है सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल है, कैल्शियम जो है क्लोराइड है, यहाँ पे पी फोर एच दस है, कैल्शियम ऑक्साइड है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसमें याद रखिए कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है अमोनिया गैस को शुष्क करने में प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न दिया गया है two F I C L three plus H two O plus X, यहाँ एक्स के जगह पे मान भरना है two F I C L two plus H two S O four plus two S C L. यहाँ सबसे पहले देखेंगे हाइड्रोजन गिनेंगे, हाइड्रोजन कितना है, दो और यहाँ दो, दो दो मिलकर के चार इधर हाइड्रोजन है, इधर हाइड्रोजन देखेंगे तो दो है, तो इसका मतलब दो हाइड्रोजन और आवश्यकता पड़ेगा। यहाँ देखेंगे सल्फर एक है, यस है, इधर यस कहीं भी नहीं है, इसका मतलब कौन सही हो जाएगा, एच टू एस। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है। अब देखिए कितने साल ये प्रश्न परीक्षा में पूछा गया, बारह में, तेरह में, चौदह में, उन्नीस में जो पूछा गया सल्फर डाइऑक्साइड का जो है जलीय विलयन होता है। अब इसमें दिया है ऑप्शन दिया है अम्लीय होता है, क्षारीय होता है, उदासीन होता है, उभयधर्मी होता है। तो याद रखेंगे सल्फर डाइऑक्साइड जो होते हैं अम्लीय होते हैं, इसमें ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया सिल्वर नाइट्रेट विलयन में तांबे के छिलन डालने पर विलयन का नीला हो जाता है, इसका कारण है एजी धन आयन की उपस्थिति में, एजी के उपस्थिति में, सी यू प्लस आयन की उपस्थिति में, एन ओ थ्री ऋण आयन के उपस्थिति में। यहाँ बताना है सिल्वर नाइट्रेट जो है, सिल्वर नाइट्रेट क्या हो रहा है, तांबे के छिलन डालने पर विलयन क्या हो जाता है, नीला हो जाता है। यह किसके कारण होता है, तो कॉपर धन आयन की उपस्थिति में होता है, इसलिए इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में प्रबल वैद्युत अपघटन नहीं है, किसमें नहीं है, यह प्रश्न पूछा जा रहा है। अमोनियम क्लोराइड है, सोडियम एसीटेट है, हाइड्रोजन सल्फाइड है, पोटेशियम नाइट्राइड है, तो इसमें किसमें नहीं है, तो याद रखेंगे सोडियम सल्फाइड में जो है विद्युत अपघटन नहीं है। इसमें जो है सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखेंगे धातु के सरलता से ऑक्सीकृत हो जाती हैं वह हैं। अब यहाँ पे धातु को जो सरलता से ऑक्सीकृत हो जाते हैं वह धातु कौन है, कॉपर, सिल्वर, एल्युमिनियम, प्लेटिनम। तो इसमें याद रखेंगे इसमें कौन सही हो जाएगा, एल्युमिनियम होता है। इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख सकते हैं, मिश्र धातु कांसा में होते हैं। मिश्र धातु में कांसा में क्या होता है? Copper, tin, copper, zinc, aluminium, zinc, zinc जो है टीन। तो इसमें बताना है कौन सा जो है मिश्र धातु कांसा में होते हैं। तो इसमें याद रखेंगे इसमें कौन सा हो जाएंगे, ए वाला जो ऑप्शन देख रहे हैं का मैंने कॉपर और टीन जो है कांसा मिल मिलकर के बनता है, कॉपर टीन हो जाएगा, इसमें ए ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्लोराइड आयस का उदाहरण है। क्लोराइड आयस का उदाहरण कौन है? बॉक्साइड है, मैलेकाइट है, सीडराइट है, हार्न सिल्वर। तो याद रखेंगे इसमें डी वाला ऑप्शन जो है तेईस में जो है डी वाला जो है हार्न सिल्वर जो है क्लोराइड आयस का जो है उदाहरण है। इसका सूत्र होता है हार्न सिल्वर का ए जी सी एल होता है। क्या होता है? ए जी सी एल होता है। अब अगला प्रश्न समझेंगे। अगला प्रश्न दिया गया है जर्मन सिल्वर में कौन सी धातु नहीं है? तो जर्मन सिल्वर में कौन है? कॉपर है, जिंक है, सिल्वर नहीं होगा या निकिल है। इसमें मतलब ए जी इसमें जो है सिल्वर, जर्मन सिल्वर में धातु नहीं माना जाता है। इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है जस्ता धातु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से क्रिया करके कौन सी गैस निष्कासित करता है? तो जस्ता जो है जेड एन और plus H two S C L जो है जब गर्म करेंगे तो कौन सा गैस में जो है निष्कासित करता है? तो हाइड्रोजन गैस। याद रखेंगे इसमें कौन सा गैस निकलता है? हाइड्रोजन गैस जो है विस्थापित करता है। इसमें सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा तत्व धात्विक है? इसमें धात्विक बताना है कि धातु वाला तत्व कौन है। 2020 के पेपर में ये पूछा गया है। तो याद रखेंगे इसमें कौन सा धातु हो जाएगा? तो लिथियम जो है धातु होता है। इसमें सी वाला ऑप्शन सही है। एल्युमिनियम के सतह पे ऑक्सीजन परत बनना कहलाता है। यह 2000 जो है 22 के पेपर में आया है। एल्युमिनियम के सतह पे ऑक्सीजन परत का बनना क्या कहलाता है? एनोडिंग कहलाता है। ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है अम्ल से हाइड्रोजन हटाने वाली धातु। अब देखिए अम्ल से हाइड्रोजन हटाने वाली धातु कौन है? जिंक है, कॉपर है, सिल्वर है, यहाँ पर जो है मरकरी है। तो यहाँ से बताना है इसमें कि हाइड्रोजन हटाने वाली धातु कौन है? तो यहाँ लिखेंगे जिंक हो जाएगा, जेड एन। जिंक जो है अम्ल से हाइड्रोजन हटाने वाली क्या है? धातु है। उपधातु होते हैं, तो उपधातु होते हैं। इसमें बताना है इसमें कौन सा उपधातु है? तो फ्लोरीन। या सभी गैसें जो है, जितने भी गैसें होती हैं वह उपधातु होती हैं, इसलिए इसमें फ्लोरीन गैस है, इसलिए यह क्या हो जाएगा? उपधातु हो जाएगा। यहाँ का प्रश्न है, अगला प्रश्न आया है धातु है, धातु है क्या है? बी लिथियम, एस आई जो है सी, तो याद रखेंगे लिथियम जो होता है वो धातु कहलाता है। तो अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है एस सी एच ओ का I U P S C नाम है। तो यहाँ पर एक कार्बन है और सी एच ओ लगा हुआ है तो यह मेथनल हो जाएगा। मेथेन में अल सब जोड़ेंगे तो मेथनल हो जाएगा। इसमें डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा?
सही हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देख सकते हैं, अगला प्रश्न क्या दिया गया, एसिटिक अम्ल का आईपीएससी नाम क्या है? तो एसिटिक अम्ल का जो है ये जो है आईपीएससी नाम क्या होता है, एथनोइक अम्ल होता है। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया C H three C O C H three acetone का आईपीएससी नाम क्या है? तो एसीटोन का जो है आईपीएससी नाम क्या हो जाएगा, ओन। तो यहाँ पे कार्बन मेथेन एथेन प्रोपेन, यहाँ प्रोपेन है, तीन कार्बन है, इसलिए इसमें तीन कार्बन में ओन सब प्रोपेनोन क्या हो जाएगा, प्रोपेनोन। तीसरा में जो है बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब अगला प्रश्न को समझेंगे। एसल्डिहाइड का आईपीएससी नाम है एथेनॉल, एथेनॉल, एथीन, एथाइन। तो याद रखिएगा एथेनॉल को जो है एसल्डिहाइड कहा जाता है। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। निम्नलिखित यौगिक में कीटोनी समूह है, मतलब कीटोनी सी ओ इसमें कहाँ पर है, देखिए सी डबल ओ एच है, ये कीटोनी नहीं है। ये सी ओ सी एच ओ है, ये भी कीटोनी नहीं है। यहाँ देखेंगे सी, यहाँ पे देखेंगे सी सी डबल ओ एच, यहाँ पर सी वाला ऑप्शन में देखेंगे सी डबल ओ एच है, यहाँ पर भी कीटोनी नहीं है। यहाँ पर देखिए सी ओ है बस। कीटोनी कहाँ पर है देख रहे हैं सी ओ, इसके बाद ये सी डबल ओ एच है, सी डबल ओ एच है, सी एच ओ है, इसमें कीटोनी वाला ऑप्शन कौन हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है विवृत श्रृंखला यौगिक होते हैं। अब यहाँ पर विवृत श्रृंखला यौगिक होते हैं, इसमें बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। पहला दिया है चक्री हेक्सेन, चक्री ब्यूटेन, बेंजीन, ब्यूटीन, यहाँ दो डबल बॉन्ड दिया है तो विपरीत श्रृंखला यौगिक होते हैं ब्यूटीन टू, यहाँ पर डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखेंगे प्रोपेनल में क्रियात्मक समूह है, प्रोपेनल में सी एच ओ होता है, क्या होता है या नल जब लिखा है तो सी एच ओ हो जाएगा, इसलिए इसमें ए वाला ऑप्शन सात में जो है ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। एल्केन का सम सूत्र है, अब यहाँ पर एल्केन का कौन सूत्र है, यहाँ बारह दिया गया तो बारह दूनी चौबीस, ये नहीं हो सकता, दुगुना है, बारह यहाँ दिया है तो बारह यहाँ पे देखिए एल्केन भी नहीं हो सकता है बारह, क्योंकि इसका सूत्र क्या होता है C N H two N plus दो होता है। इसमें जो है बारह रखेंगे तो बारह दूनी चौबीस आ चौबीस आ पच्चीस छब्बीस, ये छब्बीस वाला बारह रखेंगे तो ये छब्बीस होगा। सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सोडियम एसीटेट को सोडा लाइम के साथ गर्म करने पर प्राप्त होने वाली गैस है। सोडियम एसीटेट को सोडा लाइम के साथ गर्म करने पर मीथेन गैस प्राप्त होती है। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है एल्युमिनियम कार्बाइड जल से क्रिया कर, कर करके देता है। एल्युमिनियम कार्बाइड जो होता है जल के साथ जब क्रिया करता है तो कौन सा गैस यहाँ पर बनता है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसमें जो है जो है कौन सा गैस बनेगा, तो याद रखेंगे एथेन गैस बनेगा, C H C H four. निम्नलिखित में एल्काइन का सूत्र है, एल्काइन का सूत्र यहाँ बताना है कौन सा इस पे जो है एल्काइन पर यह बैठा हुआ है। तो यहाँ पर जब यहाँ पर एल्काइन का सूत्र का देखेंगे तो सी एन एच टू एन होता है, सूत्र होता है। अगर यहाँ तीन रखेंगे, तीन दूना छः, दुगुना हो गया। दो रखेंगे तो यहाँ छः नहीं है, या यही ऑप्शन जो है ए वाला ऑप्शन ग्यारह का जो है, यहाँ पे देखिए तीन रखेंगे, ध्यान दीजिए एल एल्काइन है, एल्काइन का है तो C N H two N minus दो होता है, या सी एन माइनस दो होता है तो ये ये नहीं हो जाएगा, ये ऑप्शन गलत है। यहाँ पर अगला देखेंगे कौन सा है, अगर यहाँ पर तीन रखते हैं C N H two N minus दो इसका सूत्र होता है, तीन रखेंगे तो तीन दूना छः, छः में से दो जाएगा चार, इसका मतलब ये सही हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन क्या है सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एसिटिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या है, तो एसिटिक अम्ल का सूत्र क्या है C H three C double O H है। यहाँ पर बताना हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या क्या है, तो इसमें हाइड्रोजन कितने हैं तीन और एक चार, चार हो जाएंगे, इसमें डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में असंतृप्त यौगिक है, असंतृप्त यौगिक कौन है, यहाँ पे देख सकते हैं डबल बॉन्ड लगा हुआ है, इसलिए डबल बॉन्ड वाले को क्या कहते हैं असंतृप्त बोला जाता है। डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को हमेशा असंतृप्त बोला जाएगा। तो इसमें तेरह वाले ऑप्शन में कौन सही हो जाएगा, तेरह वाले ऑप्शन में जो है यहाँ पे देखेंगे तो असंतृप्त में यहाँ C two H four, C two H four, C two H four जो है असंतृप्त होगा। क्यों? क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड बनेगा, C H two double bond C H two. यहाँ कार्बन परमाणु जहाँ डबल बॉन्ड से जुड़ा है, देखिए यहाँ एकल बॉन्ड है, यहाँ एकल बॉन्ड से जुड़े हैं, यहाँ नीचे वाले जो देखेंगे एकल बॉन्ड से जुड़े हैं, इसलिए असंतृप्त नहीं है। और यह जो है क्या हो जाएगा डबल बॉन्ड से जुड़ा है, इसलिए इसको क्या कहा जाएगा असंतृप्त यौगिक है। इसमें डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है एथिलीन क्षारी के एम एन फोर के साथ अपक्रिया करके देती हैं। अब यहाँ पर एथिलीन में जो है क्षारी के एम एन ओ फोर से जब क्रिया होती हैं तो क्या बनती हैं, तो इसमें याद रखेंगे ग्लाइकॉल, इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया निम्नलिखित में एल्कीन है। अब यहाँ पर एल्कीन का सूत्र में बताना कौन सा सही है, तो एल्कीन का सूत्र क्या होता है, एल्कीन का C H two N two होता है। अब यहाँ पर अगर दो रखेंगे तो चार चाहिए, तो यह सी टू एच फोर हो जाएगा। इसका मतलब इसमें बी वाला ऑप्शन जो है पंद्रह वाला में बी वाला ऑप्शन क्या है सही है। प्राकृतिक गैस का प्रमुख अवयव है, प्राकृतिक गैस का प्रमुख अवयव कौन है, मीथेन, एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन। तो इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो इसमें जो है ए वाला ऑप्शन हो जाएगा मीथेन हो जाएगा। कौन हो जाएगा मीथेन। सोलह वाले नंबर में कौन सा क्वेश्चन हो जाएगा मीथेन हो जाएगा। मिट्टी के तेल में कार्बन परमाणुओं की संख्या होती है, मिट्टी तेल में कार्बन परमाणुओं की संख्या कितनी होती है, तो सत्रह में जो हो जाएगा डी, मतलब सी ग्यारह से सी सोलह तक हो जाएगा। इसमें डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, एक एल्कोहल और अम्ल के साथ होने वाली अपक्रिया कहलाती हैं। जल अपघटन, साबुनीकरण, हाइड्रोजनीकरण, एस्टेरीकरण। याद रखेंगे, एथेनॉल और अम्ल के साथ अभिक्रिया होने वाली अभिक्रिया को क्या कहते हैं? एस्टेरीकरण कहते हैं, जो एस्टर बनता है। एल्कोहल में जब एस्टिक अम्ल को मिलाते हैं तो एस्टर बनता है, इस अभिक्रिया को एस्टेरीकरण अभिक्रिया कहते हैं। इसमें डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में द्विबंध होते हैं, ए इसमें एकल बंध होते हैं, चतुर्फलक होते हैं, सी एकल बंध से एक सौ नौ अंश अट्ठाईस मिनट का जो है अंश का कोण बनता है। इसमें बताना है कि इसमें कौन होते हैं, तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन याद रखेंगे, यह द्विबंध होते हैं और त्रिबंध होते हैं, एकल बंध नहीं होते हैं। यहाँ पर भी एकल बंध है, एकल बंध है, एकल बंध है, इसलिए इसमें ऑप्शन कौन हो जाएगा? ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। कार्बनिक यौगिकों का प्रमुख स्रोत है कोलतार, पेट्रोलियम, कोलतार, पेट्रोलियम दोनों कोई भी नहीं। तो कार्बनिक यौगिक का प्रमुख स्रोत कौन है? इसमें जो हो जाएगा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, कोलतार पेट्रोलियम दोनों हो जाएगा। इसमें सी ऑप्शन क्या है? सही है। एरोमेटिक यौगिक है, एरोमेटिक यौगिक है इसमें तो एरोमेटिक बेंजीन होता है, सी सिक्स एस सिक्स होता है। इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। निम्नलिखित यौगिक में एल्कोहली समूह उपस्थित है, इसमें बताना है कहाँ पर जो है एल्कोहली समूह उपस्थित है। जहाँ पर ओ एच रहेगा उसी को क्या कहा जाता है? एल्कोहली समूह कहा जाता है। तो इसमें ऑप्शन चेक कर लेंगे कौन ऑप्शन जो है सही है। तो इसमें C H three C H two O H हो जाएगा। इसमें जो है एल्कोहली है, देखिए ओ एच इसमें भी लगा है, ओ एच इसमें लगा है, लेकिन यहाँ डबल दो जो है समूह जुड़ा है तो इसलिए यह नहीं हो सकता है। C six H five O H है तो ये भी जो है यहाँ पर C six O H five जो है यह जो है बेंजीन में आ जाएगा, एल्कोहली समूह में आएगा लेकिन बेंजीन में है। यहाँ पर ओ एच है लेकिन यहाँ पर एक का, का मतलब कार्बन नहीं दिया गया है, इसलिए C H three C H two O H जो है इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला कहा गया है कि निम्नलिखित में सजातीय युग्म बताइए। सजातीय युग्म किसे कहते हैं? जिसमें सी एच टू का अंतर होता है वह सजातीय होता है। तो यहाँ पर सी एच टू का अगर अंतर किया जाए तो देखेंगे दो में से एक कार्बन घटेगा एक, चार में से चार जाएगा, ये नहीं हो सकता है। यहाँ पे चेक करेंगे कि मतलब किसमें से जो है अंतर सी एच टू आ रहा है घटाने पर, तो तेईस नंबर वाले को चेक कर लीजिए। सी वाला अगर ऑप्शन को चेक करते हैं, यहाँ पे देखेंगे कार्बन के हाइड्रोजन कितना है, तीन एक चार है, दो घटेगा तो एच टू आ जाएगा, और यहाँ दो कार्बन है और यहाँ एक कार्बन घट जाएगा तो C H two, C H two का जहाँ अंतर आ जाए वह सजातीय युग्म कहा जाता है। इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। प्रोपेनल का रासायनिक सूत्र है, तो प्रोपेनल का, प्रोपेन का रासायनिक सूत्र है तो का प्रोपेन मतलब तीन हो जाएगा और सी तीन रखेंगे तो एच दो गुणे तीन प्लस दो हो जाएगा, तीन दूना छः दो आठ, मतलब सी थ्री रखने पर एच आठ आएगा, मतलब बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रोपेनॉल, प्रोपेनॉल का सूत्र क्या है? तो प्रोपेनॉल का सूत्र C six H five O H होता है। C propanol methane ethane propane, तो प्रोपेन कौन हो जाएंगे? प्रोपेन में प्रोपेनॉल का सूत्र हो जाएगा इसमें सी सिक्स एच, प्रोपेनॉल के बना दे रहे हैं यहाँ पर C H three C H two methane ethane, ये प्रोपेन हो जाएगा, प्रोपेनॉल हो गया। तो यहाँ एक कार्बन, दो कार्बन, दो कार्बन हो गया, एक और कार्बन रहेगा, मेथेन एथेन प्रोपेन एक और रहेगा, सी एच टू, यहाँ सी एच टू और रहेगा, तो क्या बनेगा, एक दो तीन, तीन कार्बन हो गया, तीन हाइड्रोजन, तीन दो पाँच दो सात, सात हो जाएगा, सात एच सात हो जाएगा, ओ एच, मतलब कौन हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन जो है पच्चीस में कौन ऑप्शन सही है, तो डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख सकते हैं, निम्न में कौन से कार्बनिक यौगिक असंतृप्त यौगिक है, तो यहाँ पर जो है बताना है कौन सा संतृप्त यौगिक है, तो डबल बॉन्ड एथिलीन में बनेगा, इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला कह रहा है कि एथेनोइक अम्ल का सूत्र है, एथेनोइक अम्ल का सूत्र क्या है, तो C H three C double O H होता है, मतलब यह एथेनोइक अम्ल का सूत्र हो जाएगा, इसमें डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। संतृप्त हाइड्रोकार्बन में नहीं होता है, एकल बंध हो, एकल बंध नहीं होता, संतृप्त में क्या होता है, एकल बंध होता है, चतुर्फलकी भी होता है, ये डबल बॉन्ड नहीं होता है, डी वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ब्यूटेनॉन में क्रियात्मक समूह है, ब्यूटेनॉन में क्रियात्मक समूह ओन, ओन मतलब सी ओ, सी हो जाएगा, इसमें डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं यह प्रश्न आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।